Make mathematics easy with Manoj Bahuguna में आपका स्वागत है। आज इस कक्षा में हम कक्षा 10 अध्याय 9 त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग के अंतर्गत प्रश्न संख्या चार तथा पाँच को हल करना सीखेंगे। प्रश्न चार है, भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। मीनार की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। प्रश्न को हल करने के लिए माना ए बी कोई मीनार है, हम यहाँ पर देख सकते हैं कि ए बी एक मीनार है जिसके पाद बिंदु बी से 30 मीटर की दूरी पर एक बिंदु सी स्थित है। हम देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बिंदु सी जो कि मीनार के पाद बिंदु बी से 30 मीटर की दूरी पर स्थित है। बिंदु सी से मीनार के शिखर ए का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि जो बिंदु सी है उससे मीनार के शिखर ए का उन्नयन कोण 30 डिग्री है। इस प्रकार हमें एक त्रिभुज एबीसी प्राप्त हो रहा है। इस त्रिभुज में ए बी बटा बी सी बराबर टेन तीस डिग्री, चूंकि कोण सी के सापेक्ष हम माप ले रहे हैं तो इसके सामने की भुजा ए बी लंब होगी तथा ए सी कर्ण होगी और बी सी आधार होगी। चूंकि हमें मीनार की ऊंचाई ज्ञात करनी है तथा हमें बी सी जो कि यहाँ पर आधार है उसकी लंबाई दी गई है, तो त्रिकोणमितीय अनुपातों के अनुसार लंब और आधार का जो अनुपात होता है वो टेन अनुपात होता है। तो ए बी बटा बी सी लंब बटे आधार बराबर टेन तीस डिग्री। अब हम यहाँ पर ए बी जो कि हमें ज्ञात करना है उसको उसी प्रकार से लिख देते हैं तथा बी सी जो कि हमें 30 मीटर दिया गया है उसको हम मान यहाँ पर प्रतिस्थापित कर देते हैं, बी सी बराबर 30 तथा टेन तीस का मान होता है एक बटे वर्गमूल तीन। इस प्रकार हमें ए बी बटा तीस बराबर एक बटे वर्गमूल तीन यहाँ पर मिल गया है। अब हम 30 की एक से वज्र गुणा करते हैं तो हमें मिलता है ए बी बराबर तीस बटे वर्गमूल तीन।
अब अंश और हर में हम वर्गमूल तीन की गुणा करने पर, अर्थात हम तीस बटे वर्गमूल तीन जो है इसके हर का परिमेयकरण करते हैं और हर का परिमेयकरण करने के लिए हमें अंश और हर में वर्गमूल तीन की गुणा करनी होगी, क्योंकि यहाँ पर वर्गमूल तीन हर में स्थित है। तो तीस बटे वर्गमूल तीन में हमने अंश व हर में वर्गमूल तीन की गुणा करती है तो हमें तीस वर्गमूल तीन अंश में प्राप्त हो गया है, जबकि हर में वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल तीन बराबर वर्गमूल नौ और वर्गमूल नौ का मान होता है तीन। तो इस प्रकार हमें तीस वर्गमूल तीन बटे तीन प्राप्त हो गया है। और जब हम तीन से तीस को विभाजित करेंगे तो तीन तीस को दस बार विभाजित करेगा और इस प्रकार हमें दस वर्गमूल तीन प्राप्त हो रहा है, जो कि हमें ए बी का मान प्राप्त हुआ है। और यह ए बी ही मीनार की ऊंचाई हमने मानी थी, अतः मीनार की ऊंचाई बराबर दस वर्गमूल तीन मीटर और यही इस प्रश्न का उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। पतंग में लगी डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बाँध दिया गया है। भूमि से डोरी का झुकाव 60 डिग्री है। यह मानकर कि डोरी में कोई ढील नहीं है, डोरी की लंबाई ज्ञात कीजिए। प्रश्न को हल करने के लिए हम मान लेते हैं कि पी आर एक डोरी है जिसके की ऊपरी सिरे पी पी पर एक पतंग बंधी हुई है तथा इस डोरी का दूसरा सिरा एक बिंदु, जिसको कि हम यहाँ पर देख सकते हैं, हमें चमकता हुआ दिखाई दे रहा है। इस बिंदु आर से दूसरा सिरा डोरी का बंधा हुआ है। पतंग भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर, जिस जो कि हमें यहाँ पर पीक्यू के रूप में दिखाई दे रही है 60 मीटर की ऊंचाई पर उड़ रही है तथा भूमि के साथ क्यू आर, जिसको यहाँ पर हम भूमि के रूप में मान सकते हैं, भूमि के क्षैतिज या रेखा है, तो यह 60 डिग्री का झुकाव इस डोरी का भूमि के साथ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अर्थात जो उन्नयन कोण हमें बिंदु आर से पतंग पी का दिखाई दे रहा है वह 60 डिग्री है। इस प्रकार पी क्यू 60 मीटर तथा कोण पी आर क्यू 60 डिग्री का यहाँ पर दिया गया है। अब यदि हम त्रिभुज पी क्यू तथा आर में देखें तो हमें पी क्यू जो कि लंब है, इसकी माप 60 मीटर दी गई है तथा हमें डोरी पी आर की लंबाई ज्ञात करनी है, अर्थात पी क्यू जो कि लंब तथा पी आर कर्ण के रूप में हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अतः लंब और कर्ण का जो अनुपात होता है हम लेंगे साइन 60 डिग्री। 60 डिग्री यहाँ पर उन्नयन कोण है, तो साइन 60 डिग्री बराबर पी क्यू लंब बटे पी आर कर्ण, तो साइन 60 डिग्री बराबर पी क्यू बटे पी आर। अब पी क्यू की ऊंचाई हमें 60 दी गई है, पी आर को हम उसी प्रकार से लिख देते हैं तथा साइन 60 का मान हम जानते हैं वर्गमूल तीन बटे दो होता है। इस प्रकार 60 बटे पी आर बराबर वर्गमूल तीन बटे दो हमें प्राप्त हो गया है। हम वज्रगुणा करते हैं तो पी आर की वर्गमूल तीन से पी आर वर्गमूल तीन तथा 60 गुणा दो, और जब इस वर्गमूल तीन जो कि गुणा में है इसको हम दूसरी तरफ पक्षांतर करेंगे तो यह भाग में चले जाएगा, तो पी आर बराबर साठ गुणा दो एक सौ बीस बटे वर्गमूल तीन हमें यहाँ पर प्राप्त हो गया है। अब पुनः हम अंश व हर में वर्गमूल तीन की गुणा करते हैं, हर का परिमेयकरण करते हैं, तो पी आर बराबर एक सौ बीस बटे वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल तीन और अंश में तथा वर्गमूल तीन की गुणा हमने हर में कर दी है, तो इस प्रकार एक सौ बीस गुणा वर्गमूल तीन बटे वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल तीन और हमें मिलेगा एक सौ बीस वर्गमूल तीन अंश में प्राप्त होगा तथा वर्गमूल तीन गुणा वर्गमूल तीन, वर्गमूल नौ और वर्गमूल नौ का मान तीन, अर्थात एक सौ बीस वर्गमूल तीन बटे तीन हमें यहाँ पर प्राप्त हो गया है। अब जब हम तीन से एक सौ बीस को भाग देंगे तो हमें मिलेगा चालीस और वर्गमूल तीन को हम इसी प्रकार से लिख देंगे, अर्थात हमें चालीस वर्गमूल तीन प्राप्त होगा और यही डोरी की लंबाई होगी। अतः डोरी की लंबाई बराबर चालीस वर्गमूल तीन मीटर, जो कि इस प्रश्न का उत्तर होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक और शेयर करते हुए आपको अन्य वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करने की कृपा करेंगे। धन्यवाद।